मुझके अंदर काली धब्बे 18-पटिसत लोग इस प्रिसानी से सफर करें परिसान है और बिसिकली होता है क्या है कि मुझके अंदर जब काली धब्बे होते हैं तो उसके जो symptoms आपको दीखते हैं या फिर जो भी फील होता है पेशन्ट अच्छे से समझ नहीं पाते हैं एंट घबराने लगते हैं उन्हें लगता है कि यह कैंसर तो नहीं हो गया है कैसे सबसे ज्यादा जो questions मेरे पास आते हैं इससे ही related आते हैं कि मैं मेरे मुझे अंदर क जो भी हैविट्स थे जो भी हैविट्स थे मैंने एक दो साल पहले चोड़ दिया लेकिन फिर भी मेरे मुझे अंदर काले धब्ब्ब हो रहे तो आखिर ऐसा क्यों हो रहे हैं है लो गैस कैसे आप लोग मैं हूं डॉक्टर कंचल सुमेज आज के वीडियो में हम जानेंगे कि यह जो भी नए वीडियो आएंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा यह जो प्रॉब्लम होती है तो यह जो प्राब्लम होती है ओबरॉल आपके माउट में कहीं भी हो सकती है तो यह जो प्रॉब्लम होती है तो यह जो प्रॉब्लम होती है और आपके माउट में कहीं भी हो सकता है तो यह जो प्रॉब्लम होती है और अभी नहीं में आइज़े, यह स Eduardर कि कैं魔 symptom दिए अभी क्यों, अपकर धूरिधे लिए आदर रूज़े अभी चम स OFTek प्राब्लम्स क्या आती है कि हमें इस तरह की प्राब्लम्स करने पर जाती है आपको प्राब्लम्स क्याद्टा में उसका प्राब्लम्स करने लगता है कि मेलनी नीचे ही उसकाती है मेलनीन बहुत जादा हो जाते हैं जादा मात्रा में बनने लगते हैं जिसके वज़े से यह पर पिग्मेटेशन हो जाते हैं तो अब हम यह समझ लेते हैं कारण है जिसकी वज़ा से हाइपर पिग्मेंटिशन होने लगती है सबसे फर्स्ट एंट वेरी कॉमन रीजन है कि होने का वह स्मोकिंग जो लोगे स्मोकिंग टोबैको चीविंग इस तरह की हाबिट्स रखते हैं उनमें सबसे ज़्यादा आपको इस तरह की पॉब्लम्स देखनों के मिलेंगी जो लोगे स्मोकर सोते हैं आप देखते होंगे कि उनके जो तालू होते जो पैलेट होती है उनमें बहुत ज़्यादानी uh black spots होते काले धब्बे होते हैं कि और किसी किसी में पूरा तालू ही काल प्रीज़ आपको पर आप दिख सकते हैं तो इसे मेडिकल टर्म में हम स्मोकर मेलनुस कहते हैं जो लोगे स्मोकिंग करते हैं उनमें बहुत ज्यादा हाइपर-pigmentation होती है तो बिसिकली होता है कि जो इस तरह के आप चीजों का सेवन करते हैं smoking जैसे है तो इनमें बहुत ज़ादा मात्रा में nicotine present होता है एंड यह जो nicotine है मेलनीन हर्मोन करती है दिस्टॉप करती है निकोटीन की वाज़से जो मेलनीन हर्मोन है active हो जाता है और बहुत ज़ादा मात्रा में हर्मोन का प्रोड़क्शंस करने लगता है जिसके बज़े से आपके जो माउत हैं और अर्ड मीकोजया है वहांबर इस तरह के पिगमेंटेशंस दिखने लगते हैं आप या फिर फिर फेल बीज्च ची के फर्म में हो सकते हैं लेक्ट पेस आप लोगो क्याते हैं कि मैं? जो मेरे habits और स्मोकिंग टबैको जीविंग केरा हम फिर चोड दिया लेकिन फिर मेरे मुग के अंदर काले धबय तो इसाथ क्यों हो रहता है कि यहां पर जो पेशिंक मुझे कहते हैं वह सच पोल्ड है कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर जरूर बताईए तो चलिए इस चीज को समझते हैं अगर है आप कि यहांगी पर फैसे पर फैसे हैं कि आपने हैबिट को करते हैं जीम अपने हाबिट यहां गट्रोल करते हैं ध़्यली लगता है चारज चै算 करुछ आणया हो चलिए है मढ़ुलिंताई को हो जाता है है अगर आपको ऐसा लगता है कि आप मेडिसिन ले ले लिए या पिक अपने हाबिट्स को नहीं चोड़ेंगे आप स्मोकिंग करते रहेंगे और दवाया लेकर आप चाहते हैं कि यह ठीक हो जाए ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है अगर आप चाहते हो कि यह पूरी तरीक कि यह ठीक हो जाए और वापस से रिपीट नहीं करें तो इसके लिए आपको आपके जो हाबिट्स है उसे कंप्लीट्ली छोड़ना पड़ेगा हमेसा के लिए स्टॉप करने पड़ेंगे अगर आप अपने हाबिट्स को छोड़ देते हैं और यह जब ठीक हो जाता है ठीक कि अपनी डॉक्टर के साथ ऑनेस्ट रहें क्योंकि आपका ट्रीट्मेंट जो है आपके जो भी स्टेट्मेंट होते उस पर बहुत डिपेंड करता है जबसे ज्यादा आते हैं उससे जाननेते हैं आपकी कोशन आते हैं कि मैं क्या यह कैंसर है इसे समझना ज़ूरी है कि अंगर आपको जो फाले धबब या पैचेज है अगर गाव के जैसे दिख रहे हैं या या अष्टरेटेड वूंड तरह दिख रहे हैं उसमें उभार सा आपको दिख रहे हैं तो चैंसे है कि यह मजलिगनेट मेलनूमा हो सकता है आप दिखर अच्छे समझ सकते हैं अगर प्रॉब्लम्स होती है उससे आपका जो इस नंवाप्ब्लम्स भाषल कि खुला जो और प्रॉब्लम्स होती हैся और अपका जो अलसर है काstar दने साफ़ोर जा रहे उसमें उसमें चेंज हो चांढर को स rectal तो यह malignancy की तरफ convert करता है और chances होते हैं कि यह cancer में convert हो जाए तो ऐसे condition में आपको जुरूर आपनी जो भी nearest doctor है उनसे करना चाहिए अब आपका question आता है कि हम कौन से doctor को दिखाए अगर आपकी oral cavity में यानि की मुखे अंतर कोई भी परशानी है तो आप अपने dentist से दिखाए क्योंकि मुखे अंतर जो भी problems होती है वो dentist का केस होता है जो दात के doctor होते है वो चेक करेंगे तो आप अपने dentist के पास जा फिर क्यों उनमें काले धब्य होने लगते है तो इसके भी बहुत सारे factors होते हैं बहुत सारे कारण है जिसकी वज़ए से बौडी में जो मेलनीन हर्मोन है उसका production बहुत जादा होने लगता है तो जैसे sun exposure की वज़ए से अभी जो गड़ में आ रहे है इस टाइम पे अगर जो इंसान बहुत ज्यादा सन के exposure में रहते हैं सन exposure में आने की वज़ए से जो मेलनीन हर्मोन है उसमें बहुत ज्यादा प्रोडक्शन सोने लगती है जिसकारल यह जो काले धब्य हैं आपको दिखने को मिल सकते हैं यह जो प्लैक स्पोर्ट आपके overall body में कहीं भी हो सकते है अगर आपको किसी तरह की problems है और आप मेडिसन ले रहे हैं तो बहुत अलग अलग तरह की medicine होते हैं जिसके side effects की वज़े से भी यह problems आपको हो जाती हैं नेक्स होता है कि amalgam tattoo अगर आपने कभी अपने दात में feeling करवाई हो restoration करवाया हो कभी आपके दातों में cavity हो गई हो अगर आपने अपने दातों में amalgam भरवाया है तो जो अमलगम होते हैं उसके वज़े से भी आपको काली धब्बे जैसे दिख सकते हैं तो इसमें आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है अमलगम जो टैटू इसे medical term में अमलगम टैटू कहते हैं इससे आपको किसी तरह की problems नहीं आनी है और नहीं यह किसी तरह का कैंसर होता है बस यह आपको दिखने में काला धब्बा सा दिखता है बस अधिक तरह की प्रॉब्लम है जिसके वज़े से इसमें hormonal disturbance होने की वज़ आपको काले धब्बी दिख सकते हैं तो यह तो होगे बहुत सारे कारण से आपके माउथ में काले धब्बी या पैचेज दिखते हैं चलिए इसके इलाज के बारे में जानने है कि इसका क्या क्या इलाज हो सकता है तो गैस अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो वैसे केसे इसम ब्रेक करें आपको इसे चोड़ देना है है इसके बिना आपका ट्रीटमेंट कोई भी डॉक्टर नहीं कहें नहीं कि ठीक हो सकते हैं इसके साथ डॉक्टर आपको लाइकोपीन विटामिन सी एंड एनल्जेसिक देते हैं अगर आपका जो प्रॉब्लम है मेलिगनेंट मेलनोमा में कनवाट हो चुका है जैसे कि मैंने भी समझाया अलसलरेटेड वून्स हो जाते हैं अगर मेलिगनेंसी आगी है तो वैसे कंडिशन में फिर रडियेशन थेरपी दी जाती है उनले साथ इस वीडियो से आपको जरूर किलियर हो घूँभा और महें की अंधर काले धबि हो तो हर काले धबि कांसर नगी होते हैं कैंसर के अलग कुछ सिंटम्स होते हैं आपको उस सिंटम्स को पहचाने घबराने की बिल्कुल भी जुरूरत नहीं अगर आपको सस्पेक्टेड है ऐसा लगता है तो जो भी आपके नियरेस डॉक्टर है उनसे कंसर्ट करिए और कॉंपर्म हो लिए परशान होने की जुरूर अपने फैमिली फ्रेंट्स में ज़रूर सियर करें अब तक लिए भी हावी आंड भी हापी